दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कैसे कर सकते हो, how to lock Facebook profile. ठीक है, अगर आप भी इसके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखना, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको गाइड करने वाला हूं कि किस तरीके से आप लोग अपने फेसबुक प्रोफाइल को कम्प्लीटली लॉक कर सकते हो, लॉक लगा सकते हो। जी हाँ, आपके मन में ऐसा सवाल होगा कि फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कैसे करें, तो ये काम बिल्कुल पॉसिबल है, हो सकता है। इस वीडियो को पूरा देखना, ध्यान से देखना, मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कैसे करोगे। काफ़ी लोगों के मतलब काफ़ी लोगों के मन में क्वेश्चन होता है कि अगर मैं पाकिस्तान पाकिस्तान से हूँ या फिर अदर कंट्री से हूँ तो मैं अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कैसे करूँ, क्योंकि यहाँ पर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो मैं आपको यहाँ पर एक ट्रिक बताता हूँ जिसकी मदद से आप शायद ये काम कर सकते हो। दोस्तों आपको वीपीएन कनेक्ट करना है, वीपीएन कनेक्ट करने के बाद आप ये काम कर सकते हो। यहाँ पर मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन आप इसको ट्राई करके देख सकते हो। लेकिन मैं आपको इंडिया लोगों के लिए बता रहा हूँ, जो लोग इंडियन है अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक करना चाहते हैं उनके लिए मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि आप लोग ये काम कैसे करोगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आप सभी को बताता हूँ। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दो, घंटी को दबा दो, ऑल पे सेट कर दो। ये काम बिल्कुल फ्री होता है। कमेंट करके बता दो ये वीडियो आपको कैसे लगी, ठीक है। लास्ट में वीडियो देखने के बाद आपको कमेंट जरूर से करना है। चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आप सभी को बताता हूं कि आप लोग अपने फेसबुक प्रोफाइल को लॉक कैसे कर सकते हो। इसके लिए आपको अपने फेसबुक को ओपन करना है। फेसबुक को ओपन करोगे आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको सी योर प्रोफाइल पे क्लिक करना है। सी योर प्रोफाइल पे आप लोग जैसे क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करोगे आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगे। आपको lock profile पर क्लिक करना है। lock profile पे क्लिक करोगे आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से दो से तीन लाइन आपको देखने को मिल जाएगी। इसका मतलब मैं आप सभी को समझा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर लिखा है only friends will see the photo post and story on your profile. मतलब यहाँ पर सिर्फ आपके फ्रेंड लिस्ट में जो है वही आपके फोटो पोस्ट स्टोरी को देख पाएंगे। दूसरा जो लाइन है उसमें लिखा है only friends will see your full size profile picture and cover photo. मतलब जो आपके सिर्फ फ्रेंड है वही आपके प्रोफाइल पिक्चर को या फिर कवर फोटो को फुल साइज में देख पाएंगे। जो आपके फ्रेंड लिस्ट में नहीं है उसको मतलब वो आपके फोटो को या फिर कवर फोटो को फुल साइज में नहीं देख पाएंगे। तीसरा मतलब ये है, यहाँ पर लिखा है people will see people will still be able to search for you and send you a friend request. इसका मतलब ये है कि लोग अब भी आपको खोज सकेंगे और आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकेंगे। इसका मतलब ये है। तो आप अगर इससे एग्री हो तो आपको सिंपली नीचे लॉक योर प्रोफाइल पर क्लिक करना है, जैसे कि यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया है। दोस्तों यहाँ पर मैंने लॉक योर प्रोफाइल पे क्लिक कर दिया है। मेरे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ गया है। यहाँ पर मेरे को देखने को मिल गया है your locked your profile, you locked your profile. ठीक है, आपको सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर आपकी प्रोफाइल लॉक्ड हो चुकी है सक्सेसफुली, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अब दोस्तों जो आपके फ्रेंड, मतलब जो आपका फ्रेंड है फ्रेंड लिस्ट में है, मतलब जो आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजता है, अगर आप उसको एक्सेप्ट करके रखे हो तो वही आपके प्रोफाइल को देख पाएगा, आपके फ़ोटो को फुल साइज़ में देख पाएगा, आपके कवर फ़ोटो को फुल साइज़ में देख पाएगा। जो भी आपका फ्रेंड नहीं है वो आपके फ़ोटो को फुल साइज़ में नहीं देख पाएगा और ना ही आपके कवर फ़ोटो को फुल साइज़ में देख पाएगा। तो दोस्तों यही था, यही इस तरीके से आप लोग अपने फेसबुक प्रोफाइल पर लॉक लगा सकते हो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care and good bye.